हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाएंगे vrat ke liye आलू से बना हुआ बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ चार आलू लिए हैं। तो आलू को हम अच्छे से छील लेंगे। तो आप किसी भी पिलर की सहायता से आप आलू को अच्छे से छील लीजिएगा। तो एक एक करके हम आलू को छील लेते हैं। और देखिए हमने चारों आलू को अच्छे से छील लिया है। तो अब इसे हम एक अलग बर्तन में रख लेते हैं। और इसके हमें करने हैं पीसेस। तो पीसेस हम करेंगे फोर पीसेस करेंगे। तो एक आलू के हम चार टुकड़े कर रहे हैं फ्रेंड्स। आप चाहे तो पतला पतला भी कर सकते हैं। तो बस इस तरीके से हम आलू को कट कर लेंगे। तो आप चाहे तो पतला पतला भी आलू को काट सकते हैं। तो देखिए मैंने आलू को काट लिया है और मैंने एक आलू के चार टुकड़े किए हैं और तीन से चार पानी मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैंने इसे रख दिया है और नमक इसमें हम आधा छोटा चम्मच डाल देंगे। तो इसे हमें बॉईल करना है फ्रेंड्स बिल्कुल एक मिनट के लिए। तो इसे हम कवर कर देते हैं। तो एक मिनट से ज़्यादा आप इसे बॉईल ना करें, बस एक उबाल आ जाए तो बस गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा। तो देखिए ये बिल्कुल अच्छे से उबल गया है और एक मिनट हो चुका है। तो बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे छान कर निकाल लेंगे अलग बर्तन में। तो फ़िलहाल चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो मैंने यहाँ आधा कप मूंगफली लिया है। तो मूंगफली का हम बैटर तैयार करेंगे। तीन से चार हम डाल देंगे हरी मिर्च और थोड़े से हम कटे हुए अदरक हम ले लेंगे और इसे भी हम डाल देते हैं। और एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे इसमें काली मिर्च के दाने, ताकि हमारा नाश्ता बहुत ही चटपटा बने। और बस थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसका पेस्ट बना लेना है। तो बिल्कुल आप फाइन पेस्ट बनाइएगा। तो देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल अच्छे से ये पिस गया है। देखिए तो देखिए बिल्कुल अच्छे से ये पीस गया है। तो बस इसे हम एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि बाकी चीज़ें ऐड करने में हम आसानी हो। थोड़ा सा हम पानी डाल के इसमें मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे तीन से चार चम्मच बेसन। तो बाइंडिंग के लिए हमने यहाँ बेसन का इस्तेमाल किया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच। तो स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर सकते हैं आप। और आधा छोटा चम्मच हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स और बारीक कटा हुआ हम डाल देंगे करी पत्ता। आप इसकी जगह पे धनिया पत्ता का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बस अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे ताकि हमें इसका एक स्मूथ सा हमें बैटर तैयार करना है। जैसे हम पकौड़े के लिए बैटर तैयार करते हैं तो बिल्कुल उसी तरीके से हम बैटर तैयार करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि आलू का एक टुकड़ा हम लेंगे जो हमने बॉईल किया था और इस तरीके से हम इसमें लपेट लेंगे बैटर में। देखिए इस तरीके से एक लेयर लग जानी चाहिए और इस तरीके से हम गर्मा गर्म तेल में फ्राई कर लेंगे।
तो चलिए देर न करते हुए अब हम फ्राई भी कर लेते हैं। और तेल को मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था, तो तेल काफ़ी अच्छा गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक एक करके पकौड़ा। तो बस बैटर में हम इसे कोट करेंगे और एक एक करके हम पकौड़ा डालना शुरू करेंगे। ये पकौड़ा vrat ke liye है फ्रेंड्स, तो बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही जल्दी बन जाता है। आप इसे चार से पाँच मिनट में ये पकौड़ा बनाकर रेडी कर सकते हैं। बहुत ही खाने में टेस्टी होता है। और देखिए नीचे से जैसे ही लाल हो जाएगा इसे हम पलट लेंगे। और इसे फ्राई होने में भी ज़्यादा समय भी नहीं लगता है फ्रेंड्स। आप ये सोचेंगे कि इतने मोटे-मोटे आलू हैं तो काफ़ी टाइम लगेगा फ्राई होने में, तो बिल्कुल नहीं। आप इसे दो से ढाई मिनट में आप इसे फ्राई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो जाता है, काफ़ी अच्छे से पक भी जाता है। ढाई मिनट में ये पकौड़ा बनकर रेडी हो जाता है फ्रेंड्स। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो देखिए पकौड़ा हमारा फ्राई हो चुका है और इसे फ्राई होते हुए ढाई मिनट ही हुए हैं, इससे ज़्यादा समय नहीं हुआ है फ्रेंड्स। और बस इसे हम निकाल लेते हैं। ये पकौड़ा काफ़ी क्रिस्पी बना है, खाने में तो टेस्टी और चटपटा होता ही है। तो जब आप व्रत कर रहे हो तो आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे हम गर्मा-गर्म सर्व भी कर लेते हैं। और ये लीजिए आलू के इंस्टेंट पकौड़े बनकर तैयार हो गया है। इसका बैटर हमने मूंगफली से बनाया है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो एक बार आप इस पकौड़ों को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए मैं आपको उठाकर भी दिखा देती हूँ कि ये पकौड़ा कैसा बना है। ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी ये पकौड़ा बना है और अंदर से देखिए आलू भी अच्छे से पक गए हैं। देखिए फ्रेंड्स मैंने आपको तोड़ कर दिखाया है कि आलू कितने अच्छे से पक गए हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन यानी मैसेज आपको मिल सके। Thank you.